की से उएंगी आयोप आप बहुत अच्छे होँगे अच्छे होना चाहिए खूस रहो मस्त रहो तो आज हम आपको दिखाएंगे इट का भठफा मडलाब इटamente कैसे वनती और इटे को बनने के पहले क्या-क्या चीजह होती है तो हम आपको तेकि रहे हैं इट का भठा hey बीच की जगा खाली है इसमें साइड इट भृ जाती है साइड मुझे कण्फरम है और ौरा दोनों इससके दीवार और इधर भी इदर भी है तो धोड़ा इसके नीचे चल के देखते हैं क्या चीजे ऐं क्या सीचीजे हैं अब अब पर चुरूल सबस्क्ताइब और इसे हर जगह पे इधर बीए और इधर रास्ते से इट तो उबहर लेके जातें अभी देखो पुरा हैके ठीट होती है तो यह एक एक लर्डनीड को भॉनाते हैं इट को कहाई से पहले हुत छो लेके आते हैं फिर इन इंई जीए में पांगाते हैं इनमें ये कोईला से अडलाश नाइप से इसने पुंद अगों डालके ust को युट को यह बहुत लंबी सुरंग टाइब कर लेख रहे हैं लगवाग एक छोड से दूसरे छोड तक है यह लगवाग यह सो मीटर होगा करीब और इधर भी ऐसा कुछ है तो मापको और कुछ यहां पर इट बंद हो गया इंडड का प्रोडक्षन यह कुछ इनकी इट है रखी हुई है यह इट का प्रोडक्षन और देखो यह इट की गर्मी से यह जो मिट्टी के दिवाले दिख रही हैं आपको यह लाल हो गई है पूरी तरीके से तो लोग अब यहां पर इतना जानवर चोड़ दी है उतना इदर उनके भोजन है तो इदर भोजन करें तो थोड़ा आपको चिमनी के पास में लेके चलते हैं और चिमनी को दिखाते हैं कैसे इतने दूर से इसीच को बनाया गया है तो कुछ इस टाइब से आई है आप देख रहे होंगे इसे और यह पूरा इतना उचाय लगबग यह कम से कम नहीं तो 50 फुट होगा मारे अंदाज से बाकि अगर आपके अंदाज से कितना लगता है नीचे कमेड़ में बताना और इधर इट का यह देखो स्टॉक्स रखे है उनके यह इट का प्रडक्शन है पहले यहां पे बहुत सारा इट रहता था और इधर भी इटे रखे हुई है और अब इधर क्या है कि पूरे तरीके से देखो सामने आपको यह जानवर भी दिख रहे होंगे कुछ गाओं के लोग यह जानवर अपना इधर बलब लेके आयन को चराने के लिए इनका इधर बोजन पानी है और इधर आप देखो गाओं की कुछ हर्याली भी देख लो इस वीडियो में सामने यह सरसो का खेथ है जो कुछ येलो कलर का दिख रहा है और यहां से थोड़ी दूर पे इधर पकने वाती है तो यह पकने वाला सिस्टम है इट पकाई है यह बीच में जो सोड़े तो गड़े दिख रहे हैं यह यहां पर साइद कुछ इनमें इंधन होगा डालते हैं तो जिससे इट पकती है बस यार इस वीडियो में मिलते हैं फिर किसने श्टूड़ में जाबी रहो खुस रहो